जय हिंद विद्यार्थियों, मैं रामनाथ पटले इस यूट्यूब चैनल Masabji में आपका स्वागत करता हूं। विद्यार्थियों, आज के इस कालखंड में हम आपकी आगामी अर्द्धवार्षिक परीक्षा के लिए आदर्श प्रश्न पत्र लेकर आए हैं। यह आदर्श प्रश्न पत्र आपकी आगामी अर्द्धवार्षिक परीक्षा हेतु अत्यंत ही महत्वपूर्ण है। वीडियो में आगे जाने से पहले आपसे आग्रह है, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को भी क्लिक कर लीजिए जिससे कि आपको हमारे नए वीडियोस की नोटिफिकेशन प्राप्त होती रहे। तो आइए शुरू करते हैं। अर्द्धवार्षिक परीक्षा हेतु आदर्श प्रश्न पत्र कक्षा बारहवीं, विषय अर्थशास्त्र, कला एवं वाणिज्य संकाय। ब्लूप्रिंट के अनुसार आपका यह प्रश्न पत्र 80 अंकों का होगा, जिसमें प्रश्न क्रमांक 1 से 5 तक वस्तुनिष्ठ प्रश्न होंगे और प्रत्येक उप प्रश्न पर एक अंक आवंटित है। इस तरह कुल 32 अंकों के वस्तुनिष्ठ प्रश्न होंगे। वस्तुनिष्ठ प्रश्नों में पहला प्रश्न है, सही विकल्प चुनकर लिखिए। नंबर 1, व्यष्टि अर्थशास्त्र में सम्मिलित होती है। विकल्प अ व्यक्तिगत इकाई, ब छोटे छोटे चर, स व्यक्तिगत मूल्य निर्धारण और द उपरोक्त सभी। तो यहाँ पर सही उत्तर है द उपरोक्त सभी। दूसरा, निम्न में से किस अर्थव्यवस्था में निजी क्षेत्र एवं सार्वजनिक क्षेत्र का सह अस्तित्व पाया जाता है? विकल्प अ पूंजीवादी, ब समाजवादी, स मिश्रित और द इनमें से कोई नहीं। तो सही उत्तर है स मिश्रित अर्थव्यवस्था। तीसरा, जब कुल उपयोगिता अधिकतम होती है तब सीमांत उपयोगिता खाली स्थान। विकल्प अ धनात्मक होती है, ब ऋणात्मक होती है, स शून्य होती है, द इनमें से कोई नहीं। तो सही उत्तर है स शून्य होती है। चौथा, ऐसी वस्तुएं जिनका एक दूसरे के बदले प्रयोग किया जाता है कहलाती हैं। अ पूरक वस्तुएं, ब स्थापना वस्तुएं, यहाँ ये मिसप्रिंट है, यह स्थानापन्न वस्तुएं हैं, स आरामदायक वस्तुएं और द इनमें से कोई नहीं। तो सही उत्तर है ब स्थानापन्न वस्तुएं। पांचवा, मांग की कीमत लोच कितने प्रकार की होती है? विकल्प अ 3, ब 5, स 6 और द 7। तो सही उत्तर है ब 5। छठवां, मांग की कीमत लोच से क्या अभिप्राय है? विकल्प अ कीमत के परिवर्तन के कारण मांग में परिवर्तन, ब मांग में परिवर्तन, स कीमत में परिवर्तन और द आय में परिवर्तन। तो सही उत्तर है कीमत में परिवर्तन के कारण मांग में परिवर्तन, यानी विकल्प आ सही है। प्रश्न क्रमांक 2, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। नंबर 1, पैमाने के प्रतिफल का संबंध रिक्त स्थान में हम लिखेंगे दीर्घकाल से होता है। दूसरा, लागत फलन में लागत खाली स्थान का फलन होती है, उत्पादन का फलन होती है।
तीसरा, पूर्ति का नियम कीमत एवं वस्तु की पूर्ति के बीच खालिस्तान संबंध बताता है, धनात्मक संबंध को बताता है। चौथा, दूध जैसी वस्तु के लिए पूर्ति की लोच खालिस्तान होती है, यहाँ हम लिखेंगे बेलोचदार या इकाई से कम होती है। पांचवा, पूर्ण प्रतियोगिता में विक्रेता खालिस्तान वस्तुएं बेचते हैं, समरूप वस्तुएं बेचते हैं। छठवां, वस्तु की कीमत का निर्धारण दोनों मांग तथा खालिस्तान वक्रों द्वारा होता है, तो यहाँ हम लिखेंगे पूर्ति मांग तथा पूर्ति वक्र द्वारा वस्तु की कीमत का निर्धारण होता है। सातवां, कृषि वस्तुओं के लिए कीमत की निम्नतम सीमा को खालिस्तान भी कहा जाता है, न्यूनतम समर्थन मूल्य या एमएसपी मिनिमम सपोर्ट प्राइस। प्रश्न क्रमांक तीन, सही जोड़ी बनाइए। कॉलम आ में पहले नंबर पर है टिकाऊ वस्तु, टिकाऊ वस्तु की जोड़ी कॉलम बा में दूसरे नंबर पर दिए हुए रेफ्रिजरेटर से बनाएंगे। दूसरा, सकल घरेलू उत्पाद, सकल घरेलू उत्पाद यानी जीडीपी। दूसरा, शुद्ध घरेलू उत्पाद एनडीपी से। सकल राष्ट्रीय उत्पाद यानी जीएनपी, शुद्ध राष्ट्रीय उत्पाद एनएनपी। ई प्राथमिक क्षेत्र कृषि तथा संबंधित क्षेत्र और द्वितीयक क्षेत्र यानी निर्मित क्षेत्र या निर्माण क्षेत्र। प्रश्न क्रमांक चार, निम्नलिखित कथनों में सत्य असत्य लिखिए। नंबर एक, मुद्रा वह है जो मुद्रा का कार्य करे, सत्य। दूसरा, चेक, हुंडी, बिल आदि साख मुद्रा के उदाहरण हैं, सत्य। तीसरा, वस्तु विनिमय प्रणाली में इच्छाओं का दोहरा संयोग आवश्यक है, सत्य। चौथा, कीन्स का रोजगार सिद्धांत प्रभावपूर्ण मांग पर निर्भर है, सत्य। पांचवा, उपभोग एवं आय का संबंध उपभोग फलन कहलाता है, सत्य। और छठवां, प्रतिष्ठित अर्थशास्त्रियों के अनुसार मजदूरी में कटौती बेरोजगारी को बढ़ा सकती है। विद्यार्थियों, वैसे तो यह कथन सत्य है कि मजदूरी में कटौती बेरोजगारी को बढ़ा सकती है, लेकिन यहाँ लिखा हुआ है प्रतिष्ठित अर्थशास्त्रियों के अनुसार। प्रतिष्ठित यानी परंपरावादी अर्थशास्त्री, और उनका मानना था कि मजदूरी में कटौती करके हम अर्थव्यवस्था में उपलब्ध सभी श्रमिकों को रोजगार दे सकते हैं, तो यह कथन असत्य है। प्रश्न क्रमांक पाँच, एक वाक्य में उत्तर लिखिए। नंबर एक, एमपीसी का अर्थ लिखिए। एमपीसी अर्थात उपभोग की सीमांत प्रवृत्ति यानी मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम। दूसरा, एमपीएस का क्या अर्थ है? एमपीएस अर्थात मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू सेव यानी बचत की सीमांत प्रवृत्ति।
तीसरा, भारत के केंद्रीय बैंक का नाम लिखिए। भारत का केंद्रीय बैंक है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया या आरबीआई। चौथा, एसबीआई का पूर्ण रूप लिखिए। एसबीआई का पूरा नाम है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया या भारतीय स्टेट बैंक। पांचवा, साख का क्या अर्थ है? साख का अर्थ है व्यावसायिक लेन देन तथा बैंकों से ऋण की क्रिया। तो अर्थव्यवस्था में उपलब्ध ऋण सुविधा को ही साख कहते हैं। छठवां, सीआरआर क्या है? सीआरआर यानी कैश रिजर्व रेशो अर्थात नकद कोष अनुपात। विद्यार्थियों, नकद कोष अनुपात बैंकों की कुल जमा राशि का वह प्रतिशत है जो उन्हें रिजर्व बैंक के पास रखना पड़ता है। आइए अब देखते हैं अति लघुत्तरीय प्रश्न जो कि दो दो अंकों के हैं। प्रश्न क्रमांक छः, बाजार अर्थव्यवस्था किसे कहते हैं अथवा व्यष्टि अर्थशास्त्र का अर्थ लिखिए। विद्यार्थियों, समयाभाव के कारण हम आपको यहाँ पर केवल आदर्श प्रश्न पत्र में दिए हुए प्रश्नों की जानकारी दे रहे हैं। आप इन प्रश्नों की अच्छी तैयारी करें। अगले किसी कालखंड में हम इनके उत्तर भी यथासंभव आपको बताएंगे। सातवां प्रश्न है, उपयोगिता किसे कहते हैं अथवा सीमांत उपयोगिता का अर्थ लिखिए। प्रश्न क्रमांक आठ, सामान्य वस्तुएं किसे कहते हैं अथवा निम्न स्तरीय वस्तुएं किसे कहते हैं। प्रश्न क्रमांक नौ, उत्पादन फलन से क्या अर्थ है अथवा कुल उत्पादन से क्या अर्थ है। दसवां, बाजार का अर्थ लिखिए अथवा पूर्ण प्रतियोगिता बाजार का अर्थ लिखिए। प्रश्न क्रमांक ग्यारह, पूर्ति का अर्थ लिखिए अथवा पूर्ति की लोच किसे कहते हैं। प्रश्न क्रमांक बारह, श्रमिक की मजदूरी दर किसे कहते हैं अथवा पारिवारिक क्षेत्रक किसे कहते हैं। प्रश्न क्रमांक तेरह, मध्यवर्ती वस्तुएं किसे कहते हैं अथवा पूंजीगत वस्तुएं किसे कहते हैं। प्रश्न क्रमांक चौदह, मुद्रा का अर्थ लिखिए अथवा व्यावसायिक बैंक किसे कहते हैं। प्रश्न क्रमांक पंद्रह, समग्र मांग का अर्थ लिखिए अथवा गुणक किसे कहते हैं। प्रश्न क्रमांक सोलह से प्रश्न क्रमांक उन्नीस तक लघुत्तरीय प्रश्न है जो कि तीन तीन अंकों के प्रश्न हैं। इनमें भी आंतरिक विकल्प दिए हुए हैं, आपको किसी एक प्रश्न का उत्तर लिखना है। तो प्रश्न क्रमांक सोलह है, सकारात्मक तथा आदर्शक अर्थशास्त्र में तीन अंतर लिखिए अथवा व्यष्टि अर्थशास्त्र की तीन विशेषताएं लिखिए। प्रश्न क्रमांक सत्रह, पूर्ण प्रतियोगिता की तीन विशेषताएं लिखिए अथवा पूर्ति को निर्धारित करने वाले तीन तत्व लिखिए। प्रश्न क्रमांक अठारह, प्राथमिक तथा द्वितीयक क्षेत्र में अंतर बताइए अथवा राष्ट्रीय आय गणना की आय विधि का संक्षेप में वर्णन कीजिए। प्रश्न क्रमांक उन्नीस, मुद्रा के प्राथमिक कार्यों को समझाइए अथवा व्यापारिक बैंक के तीन कार्यों को समझाइए। प्रश्न क्रमांक बीस, क्रेताओं की आय में वृद्धि से वस्तु की मांग किस प्रकार प्रभावित होती है, स्पष्ट कीजिए। अथवा वस्तु की कीमत एवं मांगी गई मात्रा के बीच विपरीत संबंध को स्पष्ट कीजिए। प्रश्न क्रमांक 21, सीमांत लागत वक्र कैसा दिखाई देता है, यह ऐसा क्यों दिखता है, स्पष्ट कीजिए। अथवा निम्नलिखित तालिका श्रम का कुल उत्पादन अनुसूची को बताता है, इसके आधार पर सीमांत उत्पाद अनुसूची निकालिए। यहाँ पर कुछ आंकड़े दिए गए हैं, इससे सीमांत उत्पाद अनुसूची बनाना है। ये चार अंक के प्रश्न हैं, प्रश्न क्रमांक 20 से लेकर के प्रश्न क्रमांक 23 तक। तो प्रश्न क्रमांक 22, किस प्रकार वस्तु विनिमय प्रणाली दोहरे संयोग के अभाव से ग्रसित थी, स्पष्ट कीजिए। अथवा मुद्रा एक बुरा स्वामी है, क्या आप इस बात से सहमत हैं, स्पष्ट करें। प्रश्न क्रमांक 23, कौन से कारण उदासीनता वक्र को मूल बिंदु से उन्नतोदर बनाता है? अथवा सीमांत उपयोगिता के शून्य होने पर कुल उपयोगिता अधिकतम हो जाती है, क्यों? तो विद्यार्थियों, इस प्रकार आज के इस कालखंड में आगामी अर्द्धवार्षिक परीक्षा हेतु।
कक्षा बारहवीं अर्थशास्त्र विषय के आदर्श प्रश्न पत्र की जानकारी हमने दी। इस प्रश्न पत्र में दिए हुए प्रश्न आपकी अर्धवार्षिक परीक्षा के साथ साथ प्री बोर्ड एवं बोर्ड परीक्षा के लिए भी अत्यंत महत्वपूर्ण है। तो इन प्रश्नों की अच्छे से तैयारी करें, साथ ही अपने सहपाठियों से भी इसे शेयर करें। पुनः आग्रह है, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को भी क्लिक कर लीजिए, जिससे कि आपको हमारे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन प्राप्त होती रहे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में इसी तरह परीक्षा उपयोगी जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय।